स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम DElEd साथियों का आपके अपने YouTube channel MSA study talks पर। तो एक और इम्पॉर्टेंट class, class seven, topic number seven, और इस वीडियो में आप लोगों को व्यक्तिगत विभिन्नताएं एंड इंडिविजुअल डिफरेंसेस का कंप्लीट आंसर बताएंगे। तो इन टॉपिक से jharkhand deled final exam में कई बार क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो चलिए इनका कंप्लीट क्लास करते हैं और इनका कंप्लीट आंसर भी बताएंगे। वीडियो क्लास तक बने रहिएगा और जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह से आप लोगों को फाइनल एग्जाम की तैयारी और DElEd से रिलेटेड जानकारी मिलता रहेगा। साथ ही इनकी तैयारी आप लोगों को जो नोट्स दिया गया है उनसे करना है। बाकी जिनको अभी तक नोट्स नहीं मिला है या फिर आप नोट्स लेना चाहेंगे तो DElEd final exam की बेहतरीन तैयारी के लिए Hindi Medium और इंग्लिश मीडियम का बेहतरीन नोट्स बनाया गया है, जिसमें आपको टोटल टेन पेपर्स का नोट्स के साथ साथ एग्जाम खत्म होने तक आपको पूरा गाइडेंस किया जाएगा एग्जाम का टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो पिछले सेशन 2019-21 की बात की जाए तो हमारी तरफ से जो तैयारी करवाया गया था और जो नोट्स दिया गया था, जिनकी मदद से यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे पूजा जी, सौमित्र जी और सनाया जी, जिन्होंने 88% से लेकर 90% तक रिजल्ट किया है। इसके बाद शुभम जी, आदित्य जी और MSA Bhargava, ये हमारे टॉपर लिस्ट में थे, टॉप, टॉप थ्री में, और इन्होंने एट्टी पर, 88% से लेकर 90% तक भी रिजल्ट किया है। तो आप लोग भी ऐसा रिजल्ट करना चाहेंगे तो नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए आज का इंपॉर्टेंट क्लास है फाउंडेशन पेपर टू का, class seven, topic number seven. Topic हमारा है व्यक्तिगत विभिन्नताएं एंड इंडिविजुअल डिफरेंसेस, और DElEd final exam में कई बार इससे क्वेश्चन देखने को मिला है। तो चलिए इसका कंप्लीट क्लास करते हैं, वीडियो क्लास तक बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है व्यक्तिगत विभिन्नता, इंडिविजुअल डिफरेंस। तो आगामी DElEd final exam 2023 को लेकर ये टॉपिक आप लोग जरूर तैयारी करके जाएंगे और इनका कंप्लीट क्लास भी देंगे और कंप्लीट आंसर भी बताएंगे। वीडियो क्लास तक बने रहिएगा और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह से आप लोगों को DElEd final exam की तैयारी और DElEd exam से रिलेटेड तमाम जानकारी मिलता रहेगा। और बाकी अगर आपको इनका नोट्स चाहिए तो आपको नोट्स भी मिल जाएगा। स्क्रीन पर दिख रहे नंबर इक्यानवे दस इक्यानवे पंद्रह बावन पर हमें व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिएगा, आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिससे आप DElEd final exam की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, Hindi Medium इंग्लिश मीडियम दोनों ही स्टूडेंट्स। तो चलिए आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है व्यक्तिगत विभिन्नता यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस। तो इसका कंप्लीट क्लास देने जा रहे हैं, वीडियो क्लास तक बने रहिएगा। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, स्पेशली DElEd स्टूडेंट्स के लिए टेलीग्राम चैनल बनाया गया है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल को। तो व्यक्तिगत विभिन्नता यानी इंडिविजुअल डिफरेंस, तो सबसे पहले जानेंगे कि व्यक्तिगत विभिन्नता का अर्थ क्या है। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। व्यक्तिगत विभिन्नता का अर्थ, प्रत्येक बच्चे की सीखने की दर भिन्न भिन्न होती है। सभी व्यक्तिगत विभिन्नताओं के द्वारा यह निष्कर्ष निकलता है कि कोई भी दो व्यक्ति एक जैसे नहीं होते हैं। यानी आप सभी जानते हैं कि जितने भी इस दुनिया में, इस संसार में बच्चे हैं, उनमें सीखने की जो दर है वो अलग-अलग होती है। साथ ही इस दुनिया में, इस संसार में सभी व्यक्तिगत विभिन्नता भी अलग-अलग होती है। यानी कोई भी अगर दो व्यक्ति है तो उनमें एक जैसा, बहुत कम रेयर केस है कि एक जैसा उसमें गुण नहीं पाए जाएंगे। यहाँ तक कि कोई जुड़वा भाई बहनों में भी पूर्णतः समानता नहीं होती है। अगर जुड़वा भाई बहन है तब भी उसमें कोई ना कोई जो है डिफरेंसेस रहता है। उनमें रंग, रूप, शारीरिक गठन, विशिष्ट योग्यताओं, बुद्धि, अभिरुचि, स्वभाव आदि के संदर्भ में एक दूसरे से कुछ न कुछ भिन्नता अवश्य मिलेगी। प्रत्येक व्यक्ति की अपनी विशेषताएं होती है, वह एक दूसरे से मानसिक, संवेगात्मक आदि दशाओं में भिन्न होते हैं। इसी तरह उनमें पाई जाने वाली इस भिन्नता को ही व्यक्तिगत विभिन्नता कहा जाता है। यानी प्रत्येक व्यक्ति की अपनी एक विशेषता होती है जिसमें एक दूसरे से मानसिक, संवेदात्मक आदि दशाओं में भिन्न होते हैं और उनकी इन भिन्नता को ही व्यक्तिगत विभिन्नता कहा जाता है। तो ये रहा व्यक्तिगत विभिन्नता का यानी इंडिविजुअल डिफरेंसेस का मीनिंग। ठीक है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखना है और इन पॉइंट को आप लोग नोट कर लीजिएगा और इनको ध्यान में रख के आपको आंसर बनाना है। तो चलिए, व्यक्तिगत विभिन्नता की कुछ परिभाषाएं हैं। तो कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से पूछ लेता है कि व्यक्तिगत विभिन्नता से आप क्या समझते हैं, को, कोई दो परिभाषा लिखिए। तो आपको परिभाषा, इसकी विशेषता, ये सारा चीज़ जो भी आपको क्लास देने जा रहे हैं आप लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक है, तो आप लोग ये सब क्वेश्चन जो तैयारी करवा रहे हैं ये आप लोग अपने अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये सारा नोट्स भी बनाया गया है, आप लोग नोट्स भी ले सकते हैं। स्क्रीन पर दिख रहा है व्हाट्सअप नंबर इक्यानवे दस इक्यानवे पंद्रह पर हमें मैसेज कर दीजिएगा तो आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो व्यक्तिगत विभिन्नता की परिभाषाएं स्किनर के अनुसार, स्किनर के अनुसार क्या है देखिए, व्यक्तिगत विभिन्नताओं में संपूर्ण व्यक्तित्व का कोई भी ऐसा पक्ष सम्मिलित हो सकता है जिसे मापन किया जा सके। उसी तरह टॉयलर के अनुसार क्या है देखिए, व्यक्तिगत विभिन्नता की परिभाषा कि मापित की जाने वाली विभिन्नताओं के अस्तित्व को शारीरिक आकार, आकृति, दैहिक कृत्य, गामक क्षमताओं, बुद्धि, निष्पत्ति ज्ञान, रुचियों, अभिवृत्तियों एवं व्यक्तियों के लक्षणों के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है। तो ये दो डेफिनेशन, एक है स्किनर का और एक है टॉयलर का, आपको ध्यान में रखना है, इनको नोट कर लेना है। अगर परिभाषा लिखने के लिए आया तो ये दोनों परिभाषा आप लिख लीजिएगा।
तो चलिए अब आपको व्यक्तिगत विभिन्नता के कितने प्रकार है उसका डिटेल्स में क्लास देते हैं। तो देखिए यहाँ पे व्यक्तिगत विभिन्नता से सवाल अगर पूछ लेता है कि व्यक्तिगत विभिन्नता से आप क्या समझते हैं और उनके कितने प्रकार है, तो आप लोग क्या करना है, थोड़ा बहुत उसका अर्थ भी लिख देना है, हो सके तो आप लोग परिभाषा भी लिख दीजिएगा और इसके साथ साथ उसका प्रकार को भी डिफाइन करना है आपको। तो देखिए यहाँ पे व्यक्तिगत विभिन्नता के प्रकार, सामान्यतः व्यक्तिगत विभिन्नता दो प्रकार की मानी जाती है। व्यक्तिगत विभिन्नता कितनी है? दो प्रकार की है। पहला है आंतरिक विभिन्नताएं, जिसमें है हर एक व्यक्ति अपने आप में भिन्नता लिए होता है, उसकी संपूर्ण शारीरिक और मानसिक एक जैसे स्तर की नहीं होती है। कोई व्यक्ति स्मृति की दृष्टि से ठीक हो सकता है, लेकिन तर्क शक्ति में उतना अच्छा नहीं होता। वह चिंतनशील होने के साथ साथ सामाजिक भी हो सकता है। तो देखिए पहला क्या है, आंतरिक विभिन्नता, यानी जितने भी मनुष्य है, जितने व्यक्ति है, अपने आप में हर एक हर एक के अंदर जो है भिन्नता होती है। कोई संपूर्ण शारीरिक और मानसिक रूप से एक दूसरे से एकदम बिल्कुल एक जैसा नहीं होता है। जैसे कोई कोई आदमी को देखिएगा आप या कोई मनुष्य को जिसकी याद करने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसमें तर्क करने की भी क्षमता होगी, ठीक है। तो किसी व्यक्ति में अगर याद करने की, कंठस्थ करने की क्षमता ज़्यादा होती है तो किसी में तर्क करने की ज़्यादा शक्ति है, ज़्यादा क्षमता होती है, चिंता चिंतनशील ज़्यादा हो कर सकती है। तो इस तरह से अलग अलग विभिन्नता होती है। दूसरा है बाह्य विभिन्नता। तो आंतरिक समझ गए कि अंदर से जो आंतरिक रूप से जो शक्ति मिलती है, क्षमता होती है। बाह्य विभिन्नता देखिए, दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच शारीरिक तथा मानसिक शक्तियों और संरचना के संदर्भ में घटित विभिन्नताओं को बाह्य विभिन्नताओं के नाम से जाना जाता है। तो बाह्य विभिन्नता क्या है? दो या दो से अधिक व्यक्ति के बीच जो शारीरिक और मानसिक शक्तियों और संरचना के संदर्भ में जितनी घटनाओं में विभिन्नता होती है, बाह्य विभिन्नता, उनको बाह्य विभिन्नता कह, कहा गया है। अब देखिए व्यक्तिगत विभिन्नता के कारक। तो व्यक्तिगत विभिन्नता के यहाँ पे बहुत सारे कारक है। इन कारक को आप लोगों को सिर्फ पॉइंट नोट कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे पॉइंट नंबर वन में है वंश अनुक्रम, पॉइंट नंबर टू में है शारीरिक विकास, पॉइंट नंबर थ्री में है आयु सामान्यता। तो बस इनको आप लोग नोट डाउन कीजिए और बाकी चीज़ जो आप लोगों को क्लास दे रहे हैं उनको बस आप लोगों को ध्यान में रखना है और उसको समझ लेना है। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं के कारक, पॉइंट नंबर वन वंश अनुक्रम, ठीक है। तो व्यक्तिगत विभिन्नता क्यों क्यों क्या किस में किस में होता है, क्या का कहाँ कहाँ होता है, चलिए उसका आपको कुछ पॉइंट है। पहला है वंश अनुक्रम। व्यक्तिगत भिन्नताओं का प्रमुख कारण वंश अनुक्रम है। वंश अनुक्रम के इस कारण के प्रमुख रूसो, पियर्सन, टर्मन आदि हैं। उन्होंने अपने प्रयोगों द्वारा सिद्ध कर दिया है कि व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक विभिन्नता का विशिष्ट कारण वंश अनुक्रम है। तो व्यक्तिगत विभिन्नताओं का पहला कारण कारक है वंश अनुक्रम और इसमें जो है रूसो, पियर्सन और टर्मन, इन्होंने अपनी प्रयोग और शोध के द्वारा ये सिद्ध किया है, साबित किया है कि व्यक्ति की जो शारीरिक और मानसिक विभिन्नता है उसका विशिष्ट जो कारण है वो वंशानुक्रम है। दूसरा नंबर पॉइंट है शारीरिक विकास। विभिन्न व्यक्तियों में लंबाई, भार, शारीरिक संरचना तथा विभिन्न शारीरिक अंगों के विकास की गति और मात्रा में व्यक्तिगत विभिन्नता के कारण अंतर देखा जा सकता है। तीसरा है आयु सामान्यता। आयु प्रत्येक बालक की बुद्धि, योग्यता, शारीरिक सामर्थ्य तथा परिपक्वता आदि में अंतर उत्पन्न कर देती है, तो ये भी उसका एक व्यक्तिगत विभिन्नता का कारक है। तीसरा है स्वभाव। चिकित्सा शास्त्रियों ने स्वभाव के कारण मनुष्य में अंतर माना है। जैसे कोई व्यक्ति स्वभाव से तेज होता है और कोई सुस्त, कोई क्रियाशील होता है तो कोई निष्क्रिय। ये सब क्या है सर? आपका व्यक्तिगत विभिन्नता है, यानी व्यक्ति अलग-अलग और उनमें अलग-अलग गुण पाए जाना, चाहे वो शारीरिक रूप से हो या मानसिक रूप से हो। तो स्वभाव भी होता है, किसी किसी आदमी जो है बहुत तेज होते हैं तो कोई बालक जो है मंद होते हैं, तो कोई बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है तो बहुत ज़्यादा कोई इनएक्टिव भी होते हैं। तो इस तरह स्वभाव में भी विभिन्नता देखी जा, जाती है। पांचवा है संवेगात्मक स्थिरता। अनेक शारीरिक, मानसिक और परिवेश जनित कारकों के कारण भिन्न भिन्न व्यक्तियों की संवेगात्मक स्थिरता में अंतर होता है और इससे व्यक्तियों के स्वभाव में अंतर बढ़ जाता है। पॉइंट नंबर सिक्स, सीखने से संबंधित अंतर। भिन्न भिन्न व्यक्तियों में सीखने की योग्यता, उसके प्रति अभिवृत्ति, तत्परता, गति और संक्रमण के कारण अंतर लाया जाता है। पॉइंट नंबर सेवन, लिंग भेद। यद्यपि आधुनिक मनोवैज्ञानिक केवल लिंग भेद को लड़का लड़का और लड़कियों में अंतर का कारण नहीं मानते, तो भी निसंदेह लोग लिंग भेद से व्यक्तियों में अंतर देखा जा सकता है। और आठवां है वातावरण। व्यक्तिगत अंतर में वातावरण का प्रभाव अनुवांशिकता से किसी प्रकार भी कम नहीं है। बालक के वातावरण में क्रमशः परिवर्तन से उसके व्यक्तित्व में परिवर्तन देखा जा सक, जा सकता है। अन्य कारण लास्ट है, उपयुक्त कारणों के अलावा अनेक कारण व्यक्तियों में अंतर उत्पन्न करते हैं, जैसे रुचियां, अभिवृत्तियां, व्यक्तित्व के विभिन्न स्थायी भाव तथा सामूहिक परिस्थितियां इत्यादि। तो ये रहा विभिन्नता, व्यक्तिगत विभिन्नता के कारक। तो इसका कंप्लीट क्लास दे दिए। बाकी अगर आपको इनका, इनके अतिरिक्त और भी बाकी सभी टॉपिक्स को मिला के अगर आपको नोट्स चाहिए तो टोटल टेन पेपर्स का नोट्स मिल जाएगा आपको। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो स्क्रीन पर दिख रहे नंबर इक्यानवे दस इक्यानवे पंद्रह बावन पर हमें व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।